ई मित्र धारकों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट आई है, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं कि आपको निर्देशित किया जाता है कि आपके अधीन कार्यरत समस्त emitra kiosk का पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र जारी करवाकर Emitra portal पर अपडेट करावें। दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है ये Emitra portal के डैशबोर्ड पर डला है, जो कि 6 फरवरी 2023 को डला है। और दोस्तों, जो ये अपडेट करना है वो Emitra portal पर अपडेट करना है। फिर इसके आगे आपको 31 मार्च 2023 तक पूर्ण करना है। दोस्तों, जो ये पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र है वो Emitra portal 31 मार्च 2023 तक upload करना है। Emitra kiosk ओनर, जो Emitra kiosk ओनर है और उनके अधीन कार्य कर रहे ऑपरेटर, जैसे आपने किसी को ऑपरेटर बना रखा है Emitra kiosk पर, उसका भी पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र आपको upload करना पड़ेगा। दिनांक 1 जनवरी 2022 एवं इसके पश्चात जारी पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र ही मान्य होंगे। दोस्तों, 1 जनवरी 2022 से लेकर आज तक जितने भी police verification हुए हैं, जो जो kiosk emitra चलाते हैं उनके, और उन्होंने वो लगा दिए हैं, तो उनको अब कुछ भी करवाने की ज़रूरत नहीं है और उनका kiosk बंद भी नहीं होगा। 31 मार्च तक पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र upload नहीं करने वाले emitra kiosk को 1 अप्रैल 2023 को बंद कर दिया जाएगा। दोस्तों, जो kiosk 31 मार्च 2023 तक अगर police verification upload नहीं करते हैं Emitra portal पर, तो उनका kiosk 1 अप्रैल 2023 को बंद कर दिया जाएगा। और दोस्तों, जो है कि ये पोर्टल पर अपडेट करने का जो ऑप्शन है दोस्तों, अभी तक वहां पर कहीं भी शो नहीं हो रहा है। मैंने पूरा देख लिया है ए टू जेड, जहां भी इसके बारे में कोई भी जानकारी वहां पर नहीं है। बस ये नोटिफिकेशन जारी किया है कि आपको निर्देशित किया है कि आप 31 मार्च 2023 तक पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र बना करके upload करने के लिए। दोस्तों, अभी तक इसमें क्या है कि आपको टाइम दिया है और जो ऑप्शन है वो जल्द ही Emitra portal पर आ जाएगा कि police verification किस तरीके से बनाया जाता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी तक दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। जो भी नई जानकारी आती है हम सबसे पहले आपको उपलब्ध करवाते हैं। तो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।